कहरोव और पांडाओं का युद्ध तथा उसका परिणाम हो अगनी देव कहते हैं युदिस्ठिर और तुरियोधन की सेनाएं कुरुरुशेत्र के मैदान में जा गटी अपने विबक्ष में पिता महधिश्म तथा आचार्य द्रोण आदी गुरुजनों को देख कर अरजु इस प्रकार तुम उस आत्मा को समझो कार्य की सिध्धी और असिध्धी में समान भाव से रहकर कर्मयोग का आश्रे ले शात्र धर्म का पालन करो अरजुन रथारूड हो युद्ध में प्रव्रत्तु है उन्होंने शंक ध्वनी की दुर्योधन की सेना में सबसे पहले पि पांडों पक्ष के सैनिकों पर प्रहार करने लगे और शिखंड यादी पांडों पक्ष के वीर कावरों सैनिकों को अपने बाणों का निशाना बना में लगे कवर और पांडो सेना का वो युद्ध दिवासूर संग्राम के समान जान पड़ता था आकाश में खड़े होकर देखने वाले देवताओं को वो युद्ध बड़ा आनंद दायक प्रतीर होता था भिश्म ने दस दिनों तक युद्ध करके पांडाओं की अधिकांश सेना को अपने बाणों से मार किराया दस वे दिन अरजुन ने वीरवर भिश्म पर बाणों की बड़ी भारी व्रिष्टी की इधर दुपत की प्रेयणा से शिखंडी ने भी पानी बरसाने वाले मेघ की भाती बिश्म पर बाणों की छड़ी लगा थी दोनों ओर के हाथी सवार, गुण सवार, रथी और पैदल एक दूसरे के बाणों से मारे गए बिश्म की मृत्व, उनकी इच्छा की अधीव थी उन्होंने युद्ध का मार्ग दिखा कर वसू देवता के कहने पर वसू लोक में जाने की तैयारी की और बाण शया पर सो रहे वे उत्तरायन की प्रतीक्षा में भगवान विश्णों का ध्यान और रिस्तवन करते हुए समय व्यतीत करने लगे दिश्म के बान शया पर गिर जाने के बाद जब दुर्योधन शोक से व्याकुल हो उठा तब आचार ये द्रोण ने सेना पतित्व का भारक रहने किया उधर हर्ष मनाती हुई पांड़ों की सेना में दृष्ट दुम्न सेना पति हुए उन दोनों में महा भैंकर युक्त हुआ जो यमलोग की आबादी को बढ़ाने वाला था विराट और दुरुपद आदी राजा द्रोण रूपी समुद्र में डूब गए हाथी, घोडे, रत और पैदल सैनिकों से युक्त दोयोधन की विशाल वाहिली दृष्ट दुम्न के हाथ से मारी जानी रगी उस समय दृण काल के समान जान पड़ते थे इतने में ही उनके कानों में ये आबाज आई अश्वस था मा मारा गया इतना सुनते ही आचार ये द्रोणों ने अस्त्र शस्त्र त्याग दिये ऐसे समय में दृष्ट दुम्न के बाणों से आहत होकर वे प्रत्वी पर गिर पड़े द्रोण बड़े ही दुरधर्ष थे विसंपूर्ण शत्रियों का विनाश करके पांच वे दिन मारे गए दुर्योधन पुनहा शोक से आतुर हो उठा उस समय करण उसकी सेना का करण धार हुआ पंडव सेना का आधिपत्य अर्जुन को मिला करण और अर्जुन में भाती भाती के अस्त्र शस्त्रों की मार काट से युक्त महा भयानक युद्ध हुआ जो देवासूर संग्राम को भी मात करने वाला था करण और अर्जुन के संग्राम में करण ने अपने बानों से शत्रु पक्ष के बहुत से वीरों का सनहार कर डाला किन्तु दूसरे दिन अर्जुन ने उसे मार गिराया चद्रंतर राजा शेल्य कवरव सेना के सेना पती हुए किन्तु वे युद्ध में आदे दिन तक ही टिक सके दोपहर होते होते राजा युदिश्टिर ने उन्हें मार गिराया दुर्योधन की प्रायह सारी सेना युद्ध में मारी गई थी अंततो गत्वा उसका भीमसेन के साथ युद्ध हुआ उसने पांडो पक्ष के पैदल आदी बहुत से सैनेकों का वध करके भीमसेन पर धावा किया उस समय गदा से प्रहार करते हुए दुर्योधन को भीमसेन ने मौत के घाट उतार दिया दुर्योधन के अन्य छोटे भाई भी भीमसेन के ही हाथ से मारे गए थे महाभारत संग्राम के उस 18 में दिन रात्री काल में महाबली अश्वस्थामा ने बांडों की सुई हुई एक अक्षाहोनी सेना को सदा के लिए सुला दिया उसने दुरोपदी के पांचों पुत्रों उसके पांचाल देशिय बंधूं तथा दृष्ट दुम्न को भी जीवित नहीं छोड़ा दुरोपदी कुत्रहीन होकर रोने भी लखने लगी तब अर्जुन ने सिंक के अस्त्र से अश्वस्थामा को परास्त करके उसके मस्तक की मणी निकाल ली उसे मारा जाता देख दृपदी नहीं अरुनाय विनय करके उसके प्राण बचाया इतने पर भी दुष्ट अश्वस्थामा ने उत्रा के गर्भ को नश्ट करने के लिए उस पर अस्त्र का प्रयोग किया वो गर्भ उसके अस्त्र से प्रायः दग्द हो गया था किन्तो भगवान श्रीक्रिष्ण ने उसको पुना जीवन दान दिया उत्तरा का वो गर्भष्ट शिशू आगे चलकर राजा परिक्षित के नाम से विख्यात हुआ करतबर्मा करपाचारिय तथा अश्वस्थामा ये तीन वीर कावरो पक्षिय वीर उस संग्राम से जीवित पचे दूसरी ओर पांच पांडव साथ्यकी तथा भगवान श्रीक्रिष्ण ये साथ ही जीवित रह सके दूसरे कोई नहीं बचे उस समय सबूर अनाथा इस्त्रियों का आर्दनाद व्यापत हो रहा था विमसेन आदी भाईयों के साथ जाकर युदिश्टिर ने उन्हें सांत्वना दी तथा रणभूमी में वारे गए सभी वीरों का दाह संसकार करके उनके लिए जलान जली दे धन आदी का दान किया तत्पस्षात कुरूर शेत्र में शरशया पर आसीन शांतन उनंदन भिश्म के पास जाकर युदिश्टिर ने उनसे समस्त शांत इदायक धर्म, राज धर्म, आप धर्म, मोक्ष धर्म तथा दान धर्म की बातने सुनी फिर वे राज सिहासन पर आसीन हुए इसके बाद उन शत्रू मर्दन राजा ने अश्वमेग यग्य करके उसमें ब्रामणों को बहुत धन दान्द किया तदनंतर द्वारका से लवटे हुए अर्जुन के मुख से मुसलकांड के कारण प्राप्त हुए शाप से पारसपरिक युद्ध द्वारा याद्वों के सनहार का समाचार सुन कर युदिश्टिर ने परिक्षित को राजासन पर बिठाया और स्वयम भाईयों के साथ महा प्रस्थान कर स्वर्ग लोग को चले गए यदुकुल का सनहार और पांड़ों का स्वर्ग गमन अगनी देव कहते हैं ब्रह्मन जब युदिश्टिर राज सिहासन पर विराजमान हो गए तब जत्राष्ट क्रहस्थ आश्रम से वानप्रस्थ आश्रम में प्रविष्ट हो वन में चले गए अथवा रिश्यों के एक आश्रम से दूसरे आश्रम में होते हुए वेवन को गए उनके साथ देवी गांधारी और प्रथा कुंती भी थी विदुर जी दावानल से दगदो हो स्वर्ग सिधारे इस प्रकार भगमान विष्णु ने प्रुत्वी का भार उतारा और धर्म के स्थापना की तथा अधर्म का नाश करने के लिए पांड़ाओं को निमित बना कर दानों दैत्ते आधी का सनहार किया तक पस्चाप भूमी का भार वढ़ाने वाले यादव कुल का भी ब्रह्मनों के शाप के बाहने मुसल के द्वारा सनहार कर डाला अनिरुद्ध के पुत्रवज्र को राजा के पदबर अहिशित किया तदनंतर देवताओं के अनुरोध से प्रभास शेत्र में श्रीहरी स्वयम ही इस्थुल शरीर के लीला का सनवरन करके अपने धाम को पधा लिए वे इंद्रलोक और प्रह्मलोक में स्वर्गवासी देवताओं द्वारा पूजित होते हैं बलभदर जी शेस नाग के स्वरूप थे अतहा उन्होंने पाताल रूपी स्वर्ग का आश्रे लिया अभिनाश्री भगवान श्रीहरी ध्यानी पुर्शों के थे हैं उनके अंतरधान हो जाने पर समुद्र ने उनके नीजे निवास इस्थान को छोड़कर शेस द्वारी का पुरी को अपने जल में डुबो दिया अर्जुन ने मरे हुए याद मुका दाह संसकार करके उनके लिए जलान जली दी और धन आदी का दान किया भगमान श्रीकृष्ण की रानियों को जो पहले अपसराएं थी और अश्टावकर के शाप से मानवी रूप में प्रकट हुई थी लेकर हस्तिनापूर को चले मार्ग में डंडे लिये हुए गौालों ने अर्जुन का तिरस्कार करके उन सक खोशील लिया ये भी अश्टावकर के शाप से ही संभव कुआ था इससे अर्जुन के मन में बड़ा शोख हुआ फिर महिर शिव्यास के स्वांधवना देने पर उन्हें ये निश्चे हुआ कि भगवान श्रीकृष्ण के समीप रहने से ही मुझ में पज़ था हस्तिनापुर में आकर उन्होंने भाईयों सहित राजा युधिष्टिर से जो उस समय प्रजावर्ग का पालन करते थे ये सब समाचार निविदन किया वे बोले भईया वही धनुष है वे ही बान है वही रत है और वे ही खोड़े है किन्तु भगवान सेरे कृष्ण के बि संसार की अनियत्तता का विचार करके द्रोपदी तथा भाईयों को साथ ले महा प्रस्थान के पत पर अक्रसर हुए मार्ग में वे श्रीहरी के अश्टोत तर्शत नामों का जब करते हुए यात्रा करते थे उस महा पत में क्रमशह, द्रोपदी, सहदेव, नकुल, अरजु उन्हें दुर्योधन आधी सभी धितराष्ट पुत्रों को देखा, तदनंतर उन पर करपा करने के लिए अपने धाम से पधारे हुए भगवान वासुदेव का भी दर्चन किया, इससे उन्हें बड़ी प्रसन अता, ये मैंने तुम्हें महा भारत का प्रसंग सुनाया, ज